दोस्तों, MapmyIndia का ipo जो है ओपन हो गया है और ये सब्सक्रिप्शन क्लोज होगा दिसंबर तेरह को। इशू साइज जो है इसका बुक बिल्डिंग इशू ipo है और फेस वैल्यू इसका दो रुपये पर इक्विटी शेयर है। ipo का जो प्राइस बैंड रखा गया है एक हज़ार से एक हज़ार तैंतीस पर इक्विटी शेयर है। एक लॉट में चौदह शेयर है इसमें। ये लिस्टिंग जो होगी B S E N S E दोनों में होंगी। इशू साइज जो है इसका एक हज़ार उनतालीस पॉइंट इकसठ करोड़ का है और ये टोटल हंड्रेड परसेंट ओ एफ एस है, ठीक है। और जिसमें ये कंपनी जो है इशू करेगी इक्विटी शेयर दस लाख तिरसठ हज़ार नौ सौ पैंतालीस इक्विटी शेयर इशू करेगी, जिसका फेस वैल्यू दो रुपये पर इक्विटी शेयर होगा। क्यू आई बी के लिए फिफ्टी परसेंट रखा गया है, रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए थर्टी फाइव परसेंट और एन आई आई और एच एन आई उनके लिए जो है पंद्रह परसेंट रखा गया है। ये कंपनी का जो टेंटेटिव डेट अलॉटमेंट का वो सोलह दिसंबर है। इनिशियल ऑफ रिफंड जो है दिसंबर सत्रह है। क्रेडिट ऑफ शेयर जो डीमेट अकाउंट में होंगे वो दिसंबर बीस को होंगे। ipo की जो लिस्टिंग होगी वो एक्सपेक्टेड डेट रखी गई है इक्कीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को। अब मिनिमम एक लॉट में चौदह शेयर हैं, जिसमें चौदह हज़ार चार सौ बासठ रुपये आपको इन्वेस्ट करने होंगे। मैक्सिमम थर्टीन लॉट आप कर सकते हैं अप्लाई, जिसमें एक सौ बयासी शेयर होंगे और एक लाख अट्ठासी हज़ार छः रुपये आपको इन्वेस्ट करने होंगे। इसमें जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है इसमें ipo से पहले जो है sixty one point seven one percent है, ipo के बाद जो होगा वो fifty three point seven three percent हो जाएगा। कंपनी के पास जो टोटल एसेट्स हैं वो चार हज़ार छः सौ उनसठ पॉइंट अट्ठावन करोड़ का है एज ऑन तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस और टोटल रिवेन्यू कंपनी का एक हज़ार दो सौ पच्चीस पॉइंट उनासी करोड़ का है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कंपनी का चार सौ सड़सठ पॉइंट छियासठ करोड़ का है। MapmyIndia जो है सी इन्फो सिस्टम लिमिटेड का नाम है, जिसको आप MapmyIndia के नाम से जानते हैं। ये कंपनी जो है सास यानी कि maps as a service, SaaS यानी software as a service and PaaS platform as a service, ये कंपनी जो है प्रोवाइड करती है सर्विसेज इंडिया में और अब्रोड में भी। तो ये कंपनी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छी वैल्यूएशन पे इसका जो है ipo आ रहा है। तो आप इसे लिस्टिंग गेन, लिस्टिंग गेन के लिए भी as well as long term gain के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें। Thank you very much for watching this video.